कि आई आपका फिर से एक बार स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक एगर में मनुविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा वैसनमुक्ति तग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैट्टिस करता हूं कुछ दिन पहले मेरे पास में लड़की लाया हाथ पर बांगे उसकी उमर थी करिब करिब 20 साल की बांगे इसलिए लाया कि वह बार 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 स्यूसाइड के लिए दोड़ रही थी कभी रेल पट्री के नीचे या कोई के तरफ जा रही या फिर फासी लेने के कोशिश कर रह है कि मुझे मरने दो मुझे अभी मरने का है यह माबाब को पूचा कि वह इसको बार्मत की लिया वह इतना इतना क्यों वह अनकंट्रोल है मतलब शीज नॉट इंट रहे लेडिए उसको वास्तेविता से कोई संबन नहीं है बोला हुआ क्या बोले यह पिछले छे महने से ल चांप लड़का है और उसके इतनी प्यार में कि मैं इसके साथ में शादी कर ले ख हुआर यह कुष रेज़ना करना पर तो लड़के की क्या कि कुछ दिन पहले उसकी शादी एक लड़की के साथ में गर लदी कि कर लो उसके क्या है जैसे इसको मालूम हुआ कि उसकी शादी पक्की हो गई और भी शादी तब से यह पागल यह सी कर ले। तो भी तूने के बाद पाले तो भी डिवर्स लेरे और जिधा कर लेकर मानने को तेरन मेहीं को पूछता हूं करूंगा फिर यह तो भी पतनी के नीचे मरने के लातिए है और फिर ये दुन्दाम करती है और जब उसको मालूम पढ़ा कि अभी लड़का कुछ सपोर्ट नहीं कर रहा है या अभी लड़का आने माला नहीं है वापस तो फिर वो दोड़ दोड़ के जा रही है भी रेल के नीचे मरने के लिए और उसको मतलब खाना बन कर दिया उसने मेरे को भी मरने का है और वो मरने के लिए दोड़ रही है तो इसका जो यह था यह डिप्रेशन हुआ था मतलब एक्यूट रियक्टिव साइकोसिस टाइब यह था और साइकोटिक है उसको रियलिटी से कोई संबन नहीं है इंसाइट नहीं है उसको मालूम है कि अभी सब्सक्राइब लड़कों को घर में बुलाया उसके साथ में बातचीत कर वाया उसको समझाए दे कि ठीक है भी तू ऐसा कर मुझे भी 15 दिन का टाइम दे मैं मेरे अभी पतनी को पटाता हूं उसको बताता हूं कि तू डिवोस्त ले रहे ले और मैं फिर तरह यहां अमने उसको फिटलाइस किया उसको रूस्त्रेव किया बार बार भात और भागे तूसको से लिघम तिटिया फिर बातजी कर दो बातचीत कर लोगा तोродंप को सवाल इसे उतर एक सब्सक्राइब दिया औी तक ईंड़नु पर प्रूंने तो Jest लिए उसको समझ ड़ू peeling क्वत अने लगतों बिलने लगर कि अगुझी समझ में आ रहा है किस्का इसमें मतलब नहीं कुछ मलता है कर रहे हैं अभी मुझे ऐसा लग रहे, तब बी है अच्छा रहने को तैयार वह उसको अने लगा क्य가지 अभी वास्ता कैको अभी समें होता रिएपी अपने के अको फसाने माला हो सकता है है इतलए हो कि डॉक्तर के या पेडंस के समझाने के लिए समझने के लिए उनको सामने से बोल सकती है कि ठीक ठीक आप जैसा बोलते हैं ऐसा मैं करते हूं और अंदरों कुछ न कुछ अपना ही उल्लू सिदा कर लेगे फिर सुसाइड के लिए दोड़ेंगे यह सुसाइड कर लेगे इतले मैंने उनको पता है कि अभी अंडर ऑब्जरवेशन रोखो ऐसा नहीं कि अभी अच्छ को सचमुच बोल रही है और वह भी ठीक होने लगी है अब बोल रही कि मैंने को छोड़ना पड़ेगा मैं भी जिनने को तयार हूं अभी मैं जी लूँगी देखूंगे अभी मैं क्या संभव है मेरे लिए तो मतलब वह टच्वित रियालिटी आ गए वास्तेक्ता से उसका हम बोल सकते नहीं उसको observation में रखना बड़ेगा ऐसा मैंने parents को बोला under observation मेरे पास में एक दिन आर एक दिन आप लेके आजाओ हम counselling करेंगे बाच्चित करेंगे उसको follow अच्छा हमने खासा दिया एक मेने बाद में तो पूरी ठीक हो गई और अपना जीवन बिताने के लिए वो तयार थी कॉलेज जाहिं जर्थी बोले भी में और में नया जीवन शुरूर कर देती है तो यह संभव है इस तरह का इलाज मगर लोग कितने प्यार में अंदे हो जाते है और उसका कितना असर हो जाता है और माबाप उसके तरफ देखती नहीं है मालूम ही नहीं पढ़ता हूंको सबसे होगे फांदो काईन बात्तित किया किया के क्वमतार देखती नहीं माबाप माब का फरव जी चालू क्या है यह स्कूल में जाती है तो बावर जारे कंद जारे कि कॉले में चेक कर तरह LIKE कि माबाप कि कौले मुझे पहूंच रही उसको ट्रैक करना जुरूर है इसके पास में हमने 100 रुपे चार्जिंग को दिये थे मोबाइल चार्जिंग के लिए 100 रुपे दिये इसके परस में 500 कहां से आया है क्या लड़के लोग दे रहे उसके परस में 500 कैसे मतलब मावाप जब ऐसे सजग रहेंगे तो ऐसी नौबत आएंगी नहीं और यह जगह भी उसक सामनाम कर सकते जब वो शुरुवात हो जाती है अभी इतना ही है आपको अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सब्स्राइब करो लाइक करो थैंक्यों भेरी मच झाल